नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल से सुनील कुमार आपके सामने एक छोटी सी खबर लेकर हूँ। गरीब परिवार की खबर है, कई लोगों के लिए महत्वपूर्ण नहीं होगी। हेडिंग देखने के बाद नाम जब लोग देखते हैं गरीबों के नाम हैं तो बहुत सारे लोग खबर को छोड़ देते हैं, लेकिन मेरी सलाह यह है कि इस खबर को छोड़ना नहीं चाहिए, इसको पढ़ना चाहिए। इसलिए कि आज ये गरीब परिवार में हुआ है, कल किसी अमीर परिवार में भी हो सकता है। हुआ भी है कई जगहों पर, देश के एक सबसे बड़े उद्योगपति परिवार में भी ऐसा हुआ है। लेकिन फिलहाल कल जो घटना हुई है उसकी मैं बात कर लूँ। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर शहर में विधानसभा के एकदम करीब का एक गांव है सड्डू। शहर का इलाका है लेकिन पहले गांव था वहाँ पे सड्डू नाम का। वहाँ बहत्तर साल का एक आदमी है, राम कुमार नाम का, गरीब है, मजदूर है। मकान का प्रॉपर्टी टैक्स पटाने का घर के भीतर कुछ झगड़ा हुआ। साथ में बेटा रहता था, बेटी रहती थी, बूढ़ा बाप था। बहत्तर साल को बूढ़ा मान लेना चाहिए, मजदूर है तो इस उम्र में आते आते और खोखला हो जाता है। तो बहत्तर साल के बाप के साथ जवान पैंतीस चालीस साल के बेटा बेटी ने झगड़ा किया। यहाँ तक तो ठीक है, झगड़ा कई परिवारों में होता है, लेकिन उसके बाद भाई बहन दोनों ने मिलके बाप को इतना मारा, इतना मारा, लात घूंसे से मर गया बाप। जो लोग कहते हैं कि बाप, बाप और बेटी के बीच में मोहब्बत ज़्यादा रहती है, ऐसा कहते हैं लोग। बाप की सबसे चहेती रहती है, लाडली रहती है बेटी, ऐसा कहते हैं लोग। मैं खुद कई बार इस बात को कहता हूँ कि बेटियाँ बेटों के मुकाबले माँ-बाप की सेवा ज़्यादा करती हैं। इस एक घटना की वजह से मैं अपनी बात को बदलना नहीं चाहता, मैं अपनी सोच को नहीं बदलूंगा, मैं इसको एक अपवाद मान के चलूँगा, लेकिन इस घटना के बारे में सोचना चाहिए। पैंतीस चालीस साल के भाई बहन ने अपने बाप को पीट पीट कर मार डाला और प्रॉपर्टी टैक्स कौन पटाएगा घर का, इस झगड़े को लेकर मार डाला। यानी जवान भाई बहन को पैंतीस चालीस साल को मैं जवान ही कहूँगा, हाथ पैर उनके चल रहे थे। उनको ये लग रहा था कि बहत्तर साल का बाप पटाए प्रॉपर्टी टैक्स, तो ये भाई बहन के हरामखोरी कर रहे थे परिवार में, बाप की छाती पे मूंग दल रहे थे, जैसा कि और बहुत सारे लोग करते हैं।
मैं इसकी चर्चा इसलिए कर रहा हूँ कि हमारे आपके जैसे कई परिवार ऐसे रहते हैं जहाँ पे आल औलाद माँ बाप के साथ मारती अगर नहीं है तो मरे जैसा रखती है। मैंने देखा हुआ है, मैंने अपनी रिश्तेदारी में देखा हुआ है ऐसा कि लाखों रुपए महीने कमाने वाली औलाद जो है वो भी अपने बूढ़े माँ बाप की क्या दुर्गति करती है। जीते जी नर्क देखने मिलता है। चाहे वैसी आल औलाद के लिए माँ बाप ने कर्ज ले ले के उसको क्यों न पढ़ाया हो, कर्ज ले ले के उसके शौक क्यों न पूरे किए गए हों, नाजायज शौक क्यों न पूरे किए हों, मैंने देखा हुआ है। ऐसी औलाद जो है ये भी माँ बाप को इस कदर प्रताड़ित करके मारती है कि आसपास के लोगों को भी इस बात की सबक मिल जाना चाहिए कि आल औलाद के लिए सब कुछ छोड़ नहीं देना चाहिए, अपने खुद के बुढ़ापे का इंतज़ाम खुद रख कर चलना चाहिए। मैं देश के जिस उद्योगपति घराने की बात कर रहा था, विजयपत सिंघानिया, जिन्होंने रेमंड नाम की कंपनी, बहुत बड़ी कंपनी थी रेमंड, उस कंपनी को बनाया था उन्होंने, संस्थापक थे उसके। उनका बेटा, अगर मेरी याददाश्त ठीक है तो गौतम सिंघानिया नाम है उनके बेटे का। बाप को घर से निकाल दिया था विजयपत सिंघानिया। न केवल उद्योगपति बड़े थे बल्कि एडवेंचर खेलों के शौकीन थे, और जो माइक्रो लाइट एयरक्राफ्ट रहता है जिसमें बस एक व्यक्ति बैठ के उसको उड़ा सकता है, उसको कई देश या कई ऐसी जगहों पे आर पार वो उसमें जाके एक रिकॉर्ड भी उन्होंने बनाया था विजयपत सिंघानिया ने। ऐसे चर्चित व्यक्ति थे, खबरों में रहते थे वो। कोई उनके बारे में टैक्स चोरी का, कोई ईडी के छापों का ऐसा सुनाई नहीं पड़ता था। खैर वो वक्त भी अलग था, चुनावी बॉन्ड उस समय नहीं थे। तो उस विजयपत सिंघानिया को उनके बेटे ने घर से बेदखल कर दिया था, शायद उनकी पत्नी सहित माँ बाप को घर से निकाल दिया था, अगर मुझको ठीक याद है तो। यहाँ पर एक गरीब परिवार में हुआ, लड़की शायद खबर में, एक खबर में लिखा है कि तलाकशुदा थी, बाप के यहाँ रहती थी। रहना चाहिए, यानी लड़की तलाकशुदा है तो माँ बाप को साथ देना चाहिए उसका, उसमें मुझको कोई हैरानी नहीं है। मैं इस पक्ष में हूँ कि आपको अपने बच्चों का साथ देना चाहिए, चाहे साथ रहने वाला बेटा हो, चाहे ससुराल छोड़ के आई हुई बेटी हो, जो भी हो, आपको अपनी औलाद का साथ देना चाहिए। लेकिन औलाद को क्या करना चाहिए?
इस देश में श्रवण कुमार जैसी मिसाल है कि जो माँ बाप को, अंधे माँ बाप को कांवर पे बिठाकर तीर्थ यात्रा करने निकले थे, याद है ना आपको? और ऐसा किस्सा कहानी है कि राम के तीर से या दशरथ के तीर से कुछ ऐसा था, दशरथ के तीर से था कि शिकार करते हुए उनका तीर जाकर श्रवण कुमार को लगा, मर गया वो। माँ बाप कांवर में बैठे बूढ़े अंधे अकेले रह गए। उनके दिल से श्राप निकला था कि तुम भी इसी तरह अपने संतान के लिए तरसते मरोगे या इस तरह का कुछ। किस्सा कहानी है, मुझको ज़्यादा धर्म का पता नहीं रहता है। अगर इतना भी नाम मैंने सही बता दिया है तो मुझको गर्व है अपने ऊपर कि मुझको इतना भी याद है। ये कुछ उसी तरह का है। ये बाप ने तो जब अपनी जिम्मेदारी पूरी की कि लड़की तलाक के बाद आके घर में रही तो घर में साथ में रखा, लड़की ने क्या किया? जिन लड़कियों के बारे में मैं गर्व से कहता हूँ कि लड़के साथ दें या ना दें, बुढ़ापे में लड़कियाँ साथ देती हैं। क्या है ये? भाई और बहन दोनों मिलके बाप को मार डाले, मार मार कर, मार पीट कर मार डाले, लात घूंसे से मार डाले। किसको कहते हैं लात घूंसे से मारना? बाप से जोर की आवाज में बोलना, ये भी थोड़ा मेरे लिए सोचना मुश्किल रहता है। हमारे तो कम से कम अपने पिता से वैसे ही संबंध रहे और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे बाद की पीढ़ी जो है वो भी हमसे वैसे ही संबंध निभाए। हालांकि अभी पता नहीं कितनी मेरी उम्र बाकी है, क्या देखना बाकी है। मैंने तो अपनी रिश्तेदारी में जो देखा है मैंने आपको बताया कि माँ बाप को मरने के लिए छोड़ दिया उनकी चहेती संतान ने, संतानों में इकलौते बेटे ने उनको मरने के लिए छोड़ दिया, इतना प्रताड़ित किया। मैंने कई तरह के दुष्ट देखे हैं, लेकिन ऐसी दुष्टता मैंने और कहीं नहीं देखी है। मैं इसलिए अपनी रिश्तेदारी की चर्चा करते हुए ये बात कह रहा हूँ आपसे। मेरे रिश्तेदारों में जो लोग इस घटना को जानते हैं, समझते हैं, उनको तकलीफ भी होगी कि मैं परिवार को गालियाँ दे रहा हूँ इस तरह से, लेकिन दे रहा हूँ। लेकिन मुझको याद पड़ता है, मैंने अपने जिस रिश्तेदार की बात आपसे कही है, मेरी बहुत बुजुर्ग रिश्तेदार थीं। जब बेटा उनको बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करता था तो रोते हुए एक गाना गाती थी। मेरे जितने रिश्तेदार इसको सुन रहे होंगे उसमें से सभी लोग पहचान जाएंगे। रोते हुए गाना गाती थी वो, जिसको पिलाया दूध था वो काटने को दौड़ता है। अब कुत्ते को भी दूध पिलाया जाता है, सांप को भी पिलाया जाता है। मुझको नहीं मालूम वो क्या बोलना चाहती थी, शायद सांप ही बोलना चाहती होंगी, क्योंकि कुत्तों में तो कई खूबियां भी रहती हैं।
जिसको पिलाया दूध था वो काटने को दौड़ता है, वो रोती जाती थी, इस गाने को गाती जाती थी। ये एक बात। मैं दो घटनाएँ और याद कर पा रहा हूँ। एक मेरे ही शहर में एक नौजवान ने अपने माँ बाप को मारकर गाड़ दिया और उनकी प्रॉपर्टी को बेच दिया। बाद में जब पकड़ाया, पूरे मामले का खुलासा हुआ, लाशें निकली वहाँ से गड्ढे से, तो मेरे कैमरामैन जो इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं संतोष तिवारी, ये उसको देखने के लिए गए थे गड्ढों से लाश निकलते हुए। ये औलाद ने किया था, किसी और ने नहीं किया था। उसने बीच में इस प्रॉपर्टी को बेचने के लिए अपने एक दोस्त को एक पावर ऑफ अटार्नी दे दी थी कि तुम रजिस्ट्री कर देना। वो अंदर हो गया था, गिरफ्तार हो गया था दोस्त, इसमें बेकसूर दोस्त। लंबा चला मामला। दूसरा केस, हमारे अखबार छत्तीसगढ़ का टाइटल, छत्तीसगढ़ के एक पुराने अखबार नवीस रहे हुए रावल मलजी जैन ने मुझको गिफ्ट किया था। जब मैंने तय किया कि अखबार निकालना है तो उन्होंने मुझको तोहफे में दिया था ये टाइटल। उन्होंने दुर्ग जिले के नगपुरा में एक जैन तीर्थ भी बहुत बड़ा बनाया और हालत ये थी कि धार्मिक व्यक्ति थे, चारों तरफ धर्म की बात करते थे वो। एक बेटा था उनका, उस बेटे को उन्होंने साड़ियों की दुकान खुलवा के दी थी दुर्ग शहर में। सबको मालूम है ये, पूरे छत्तीसगढ़ को मालूम है ये बात। दुकान खुलवा के दी थी। उस बेटे ने शेयर बाजार में या सट्टे में कहीं करोड़ों रुपए डुबा दिए। बाप जब नाराज हुआ तो उसने एक साजिश रची। उसने अपनी बीवी और बच्चे को मायके भेज दिया, बीवी के अपने माँ बाप के घर भेज दिया लड़की को कि जाओ घूम के आ जाओ। और अपने घर में उसने एक ऐसा सीन क्रिएट किया कि डकैत घुसे थे, दरवाज़ा तोड़कर खोलकर किसी तरह से डकैत भीतर आए थे और डकैतों ने इन दोनों को गोली मार दी थी, माँ बाप को। अपने माँ बाप को उसी ने गोली मार दी, रावलमल जी जैन और उनकी पत्नी, उनको उनके बेटे ने ही गोली मार दी, मार डाला। और फिर नाटक ऐसे किया जैसे डकैतों ने आके मार डाला। उजागर हो गया था पूरा मामला, भांडाफोड़ हो गया था। क्या फ़ायदा हुआ ऐसे लड़के को करोड़ों का कारोबार करवा के उसको नुकसान झेलने के लिए सट्टा बाजार, शेयर बाजार में लगाने के लिए करोड़ों दे के क्या फ़ायदा हुआ? मैं इसी बात को सोच रहा हूँ कि एक बूढ़े बाप को मारने की हिम्मत कैसे हुई इन लोगों की।
क्योंकि शायद इनको ये उम्मीद थी कि मर भी जाएगा तो प्रॉपर्टी हमारे नाम से रहेगी। मैं नहीं जानता उसका मकान कितना बड़ा है, झोपड़ा है, कच्चा मकान है, पक्का है, क्या होगा ये भाई बहन का। अभी तो कई साल जेल में रहेंगे, कई साल जेल में रहने के बाद निकलेंगे तो मकान का पता नहीं क्या हाल होगा, कोई दूसरा रिश्तेदार काबिज हो जाएगा या मोहल्ले का कोई मवाली उसको बेच देगा, कुछ भी हो सकता है। आपको बतलाऊं, कुछ समय पहले मैंने एक वीडिटोरियल बोला था या एक एडिटोरियल लिखा था। छत्तीसगढ़ में ही एक नौजवान ने अपनी नानी का बीमा करा लिया, एक करोड़ रुपए का, एक करोड़ का बीमा करा लिया। नानी की उम्र को झूठा बतला के फर्जी सर्टिफिकेट बना के बीमा करा लिया। एलआईसी का जो एजेंट था वो भी इसके साथ साजिश में मिल गया। कुछ बहत्तर साल की उम्र थी, उसको चौवन साल दिखा के इस किस्म का बड़ा फर्क दिखाकर ये बीमा करवाया गया। बहुत बुजुर्ग का तो एक करोड़ का होता नहीं है बीमा। और उसके बाद इस नाती ने अपनी नानी को एक गाड़ी में बैठाया, सपेरों के एक डेरे पे ले गया। सपेरे से पहले से बात करके रखी थी उसने और शायद बीमा एजेंट ने भी। वहाँ सपेरे ने सांप लाकर, जहरीला सांप लाकर इसकी नानी को कटवा दिया। जहर चढ़ना शुरू हो गया। घर लेके आया नानी को, जिंदा थी मुर्दा थी जो भी था। वहाँ हल्ला करना चालू किया, सांप ने काट लिया, सांप ने काट लिया। मरी हुई नानी को लेके अस्पताल पहुंचे तो डॉक्टर ने कहा कि ये तो सांप काटे के जहर से मरी है, दिख रहा है सांप के निशान काटने का। ये नाती ने किया। एक करोड़ रुपया उसको बीमा दावा भी मिल गया, एक करोड़ का बीमा दावा भी मिल गया। उसके बाद जिस अंधाधुंध अंदाज में उसने खर्च किया उसमें जाके पकड़ाया वो कि इतना पैसा आया कहाँ से, पैसा तो चलो यहाँ से आया है, इतनी बेरहमी से कैसे खर्च कर रहा है। मैं जिस मुद्दे पर आना चाहता हूँ वो ये है कि आपके अपने आल औलाद हों, कि आपके नाती नातिन पोते पोती हों, बेटे की औलादें हों या बेटी की औलादें हों, इनके लिए कुछ भी छोड़ के जाने के पहले इस बात का ध्यान रखिए, आपके हाथ से अपनी संपत्ति, अपनी बचत, ज़मीन जायदाद, मकान ये अगर निकल गया तो हो सकता है कि इनमें से कोई लात घूंसा मार के आपको निपटा दे। कड़वी लगेगी मेरी बात, लेकिन मेरी बात सच है, ध्यान रखिएगा इस बात का। हो सकता है हज़ार में कोई एक इतने कमीने हों, लेकिन ध्यान रखिएगा उस हज़ार में से एक ऐसे आप भी हो सकते हैं, आपके परिवार की आल औलाद, बेटा बेटी, नाती पोते, ये कोई भी आपको मार सकते हैं।
एक नाती जब सांप से कटवा के मरवा सकता है बीमा का दावा लेने के लिए, सांप से कटवा के नानी को, नानी की अनगिनत कहानियां रहती है, नानी माँ की कहानियां, ऐसी किताबें आती हैं। नानी माँ जो है अपनी बेटी से ज़्यादा अपने बेटी के बच्चों को चाहती हैं। बहुत सारी महिलाएं उसको सांप से कटवा के मरवा दिया, उसको मार के उसका पैसा कमाई कर लिया उससे। तो हर किसी को सावधान रहना चाहिए। आप अपनी संपत्ति को अपने मरने तक किसी के नाम पे ना करें, अपनी बचत को अपने मरने तक किसी के नाम पे ना करें। आल औलाद की ज़रूरत के समय उनको थोड़ा बहुत पैसा देना भी हो तो बड़ा अंदाज लगा कर दें, अपने लिए खुद के लिए बचा कर रखें। आपको लग सकता है कि मेरे परिवार में तो औसत पैंसठ साल तक लोग जिए हैं, तो अभी पैंसठ साल उम्र हो गई है, पाँच सात साल के लिए बचा लूँ। कोई हैरानी नहीं है कि आप अपने परिवार में पहले पचासी साल तक जिंदा रहने वाले बन जाएं। क्या होगा आखिरी के उतने सालों का? तो मैं आपसे साफ-साफ ये कह रहा हूँ कि अपनी आल औलाद, अपने ग्रैंड चिल्ड्रन, नाती पोते, नातिन पोतिन, किसी पे इतना भरोसा मत कीजिए। किसी के नाम पे अपनी पूरी संपत्ति मत कीजिए। पूरी संपत्ति किसी के नाम पर करना क्या होता है? एक टोकरी में सारे अंडे रख देना। मैंने कल परसों ही कहीं फेसबुक पर लिखा है इस बात को कि एक टोकरी में सारे अंडे रख कर सफ़र नहीं करना चाहिए, क्योंकि असल ज़िंदगी जो है उसमें सड़क गड्ढे वाली पथरीली सरकारी सड़क से भी बुरी हो सकती है असल ज़िंदगी। थोड़ा सावधान रहिए। इस बाप का किस्सा याद रखिए। उसके बेटा बेटी ने ही मार मार के, पीट पीट के, लात घूंसे से मार डाला अपने बाप को। आप अपनी कल्पना कर लीजिए, अगर आपकी संतान बहुत अच्छी होगी, मैं आपके घर में आग लगाना नहीं चाहता, लेकिन जब तक आपको आग लगाने या दफन करने की नौबत नहीं आए तब तक मैं आपकी इज्जत से ज़िंदगी ज़रूर चाहता हूँ। इसलिए मैं आपको इस सुझाव दे रहा हूँ, कभी इस चक्कर में मत पड़िए कि आल औलाद के लिए अपनी ज़िंदगी की कमाई और बचत दोनों को आप एक साथ बर्बाद कर दें। मैं आपको एक दूसरी चीज़ और बतलाता हूँ, वो भी बड़ी दिलचस्प चीज़ है। बैंक एक रिवर्स लोन देते हैं। रिवर्स लोन आपके मकान के ऊपर, ज़मीन के ऊपर, जिस चीज़ के ऊपर भी बैंक लोन देते हैं, एक रिवर्स लोन होता है जिसमें आज आप बैंक आज आपको पैसा दे देता है बैंक, आपका मकान गिरवी रख लेता है, या तो एक मुश्त आज पैसा दे देता है जो आपके मरने के बाद आपके मकान को बेच के वसूल करता है, और ज़्यादा पैसा जो आता है उसको आपके वारिसों को दे देता है। ये एक तरीका हुआ। दूसरा, बैंक ऐसा भी रिवर्स लोन देता है जिसमें आपको जिंदा रहते तक हर महीने कुछ पैसा मिलता है।
आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक वो रिवर्स लोन का पैसा ले सकते हैं, जी सकते हैं। मकान आपके नाम पे है, बैंक में रहन रखा हुआ है। जब आप मरते हैं तो बैंक बतला देता है कि आपके मकान के ऊपर कर्ज अभी तक इतना हो चुका है, इसका मूल्यांकन इतना है, बाजार दाम इतना है। आपकी आल औलाद चाहे तो उतना पैसा दे के उस मकान को छुड़ा ले, जो भी वारिस हैं आपके। अगर नहीं तो बैंक उस मकान को बेच के उसका बचा पैसा जो है वारिसों को दे देता है, सीधा देता है या कोर्ट के मार्फत देता है, जैसा भी देता है दे देता है। तो आपको आल औलाद से अगर बहुत मोहब्बत भी है तो भी आप इस किस्म की किसी चीज़ को देखिएगा, रिवर्स लोन को देखिएगा, अपने ज़िंदा रहने के इंतज़ाम को देखिएगा। मैंने अभी कुछ दिन पहले ही रायपुर के किसी एक समाज सेवी परिवार के शुरू किए हुए एक वृद्धाश्रम के बारे में एक इश्तहार देखा था। वहाँ पे कुछ मंत्री मुख्यमंत्री को ले जा रहे थे वो। आप जान लीजिए, वृद्धाश्रम में जो लोग रहते हैं सबकी आल औलाद मर नहीं गए रहते, जिंदा रहते हैं। माँ बाप को छोड़ देते हैं वृद्धाश्रम। मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ। बहुत साल पहले मैं अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह जाता था। 20 दिन में 120 फिल्में करीब देखता था। सुबह से देर रात तक रोज फिल्में ही देखता था, 20 दिन। उसमें मैंने जापान की एक फिल्म देखी थी, इसका नाम बैलेड ऑफ नारायमा यही था, बैलेड शब्द ही था। फिल्म इतनी भयानक थी कि मुझको देखने के बाद रात भर नींद नहीं आई थी। उस फिल्म में अकाल पड़ता है जापान में, खाने के लिए नहीं रहता है लोगों के पास, लोगों को अपने बच्चों की ज़िंदगी बचाना मुश्किल पड़ता है, भूखे रहते हैं लोग, कुछ नहीं रहता है खाने के लिए। ऐसे में गांव जो है वहाँ पे एक परंपरा रहती है, सूखे वाला इलाका रहता है, तो गांव में परंपरा ये रहती है कि जवान बेटा बूढ़े माँ बाप को बारी बारी से लेके एक पहाड़ पे ले जाता है, ये कहकर कि वहाँ ऊपर से ईश्वर के दर्शन होते हैं। लेके जाता है वहाँ पर, ले जाकर जब खाई के किनारे ले जाता है पहाड़ी के ऊपर से, तो माँ बाप समझ जाते हैं कि उनको कैसे दर्शन होने वाले हैं। वो पैर पकड़ लेते हैं, आल औलाद के पैर पकड़ लेते हैं, नाखून धस जाते हैं आल औलाद के पैरों में, मरने से बचने के लिए पूरी ताकत लगा देते हैं। फिल्म इतनी भयानक है, आप सुनेंगे तो आपको भी डर लगेगा, लेकिन सुनाना ज़रूरी है। उसके बाद जब खाई में फेंकने की कोशिश करते हैं बेटे उनको, और बूढ़े माँ बाप समझ लीजिए, जर्जर शरीर है, भूखा शरीर है, पूरी ताकत से पैरों को पकड़ लेते हैं, नाखून धस जा रहे हैं पैरों में। तो ऐसे बेटे एक पैर से खड़े होके दूसरे पैर से लात मार मार के उनके सिर पे उनको नीचे धकेलते हैं और गिराते हैं। नीचे ऐसे मानव कंकाल पड़े रहते हैं घाटी में पूरे। उसका मतलब है कि गांव में ये गौरवशाली परंपरा लंबे समय से चल रही है। जब खाना कम रहता है तो लोग अपने बच्चों को बचाना चाहते हैं, खुद को बचाना चाहते हैं, माँ बाप को ऊपर से ले जाकर खाई में फेंक देते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात को, ये जापान का सच्चा इतिहास है, कहानी नहीं है ये। सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो शायद ये फिल्म मिल भी जाए, देख भी लीजिएगा ज़रा। अगर आप अपने आल औलाद के लिए पूरी की पूरी संपत्ति छोड़ने का सोच रहे हैं तो ज़रूर इसको देख लीजिएगा कि लात जब पड़ेगी सिर पे तो कैसा लगेगा, खाई में गिरेंगे तो कैसा लगेगा। और हाँ, जिस फिल्म बैलेड ऑफ नारायमा का मैं जिक्र कर रहा हूँ, इसका लिंक हम अपने इस वीडियो के इंट्रोडक्शन में जो मैटर लिखा रहता है उसमें दे रहे हैं इसका लिंक। आपकी इच्छा होगी तो देखिएगा, हिम्मत जुटानी पड़ेगी थोड़ी सी, आसान नहीं रहेगा। देखिएगा इसको खोल करके, मुझको ठीक याद है कि नहीं, मैंने उन्नीस सौ तिरासी के बाद ये फिल्म देखी नहीं है। कितने साल हो गए अभी, चालीस साल हो रहे हैं क्या? या ये राजधानी रायपुर के पास सड्डू का अड़ोस पड़ोस के लोगों से जाके पूछ के आइएगा देख के कि कैसे मारा इन्होंने अपने माँ बाप को। सावधान रहिए, अपने बच्चों को हिंसक मत होने दीजिए, अपने बच्चों को जुर्म से दूर रखिए। ऐसा पुख्ता इंतजाम करके जाइए कि आपके मर जाने पे भी आना पाई पूरा का पूरा आपके बच्चों के हाथ में ना आ जाए। वरना आपने देखा है ना किस तरह अपने नानी को मारा बीमा करवा कर। ऐसी एक घटना और हुई है उसके बाद में, पिछले एक डेढ़ महीने के भीतर मैं भूल रहा हूँ, या तो पत्नी का बीमा करवा दिया, उसको मार दिया, या ऐसा कुछ और हुआ है घर के भीतर का। अभी अंग्रेजी के एक उपन्यासकार थे, क्राइम थ्रिलर लिखते थे, अपराध कथाएं, जेम्स हेडली चेज। अमेरिका की कहानियाँ रहती थी वो। जब किसी की कोई संदिग्ध मौत होती थी तो पुलिस सबसे पहला शक जो है जीवन साथी पे करती थी। आदमी मरा तो बीवी पर और बीवी मरी तो पति पर, कि इसी ने मारा होगा, या तो किसी से अफेयर रहा होगा या बीमा के पैसे की वसूली के लिए किया होगा, इसी ने मारा होगा। बहुत सारे उपन्यास ऐसे थे उनके, मैं पढ़ता था अपने स्कूल कॉलेज के दिनों में। तो मैं केवल आपको सावधान करने आया हूँ। बूढ़े पिता की लात मुक्के मार मार कर हत्या, बेटा बेटी गिरफ्तार। ये हेडिंग अलग-अलग अखबारों में अलग-अलग तरह की सुर्खियों से छपी है।
सोच लीजिएगा इस बारे में। आल औलाद का ख्याल रखिए, उनकी मदद कीजिए। इतनी मदद मत कीजिए कि वो मुजरिम हो जाएं। इतनी सावधानी बरतिए, आल औलाद के भी भले के लिए है ये। पूरी की पूरी अपनी जायदाद, पूरी बचत ये कभी आल औलाद के नाम पर मत कीजिए। आप याद रखेंगे मुझको बुढ़ापे में। बड़े बूढ़े एक बात कह गए थे, पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय। अटपटी लगती है बात, लेकिन इसका अर्थ मैं आपको समझाता हूं। औलाद उस समय पूत ही कहा जाता है औलाद को, पुत्री तो थी ही नहीं, अस्तित्व ही नहीं था लड़की का। तो अगर बेटा काबिल है, सपूत है, अगर काबिल है, सुपु-, सुपुत्र है, बेटा अगर सुपुत्र है तो उसके लिए धन क्या बचा के रखना, सुपुत्र है वो कमा लेगा अपना। और पूत अगर कपूत है, बेटा अगर कपूत है तो उसके लिए क्या धन बचा के रखना, वो उड़ा देगा पूरा। इस बात को याद रखिएगा, जिंदगी में इस बात को याद रखिएगा। किसी बहुत समझदार ने बहुत पहले कहा था, मुझको ध्यान नहीं है किसने कहा था। मैं आपको बताऊं, मेरे शहर में दादाबाड़ी जो जैन लोगों का पूजा स्थल रहता है, जैन लोगों के कम से कम एक संप्रदाय में पूजा स्थल को दादाबाड़ी कहते हैं। वहाँ पे बहुत साल पहले एक साध्वी का प्रवचन हुआ था, बड़ी भीड़ लगती थी। उनके प्रवचन की बड़ी महिमा थी, लोकप्रिय थी बहुत वो, लोग जाते थे सुनने के लिए। वो एक गाना जो है वो वहाँ पे या तो गाती थी या उनके मंच से कोई और लोग गाते थे, मुझको ठीक से याद नहीं था, लेकिन अभी इस विषय पे आपके सामने बोलना था तो मैं उस गाने को सुन रहा था। उसका भी लिंक मैं डालता हूँ बीच में, उन साध्वी जी का गाया हुआ तो नहीं है, लेकिन गाना क्या था उसका लिंक मैं डालूंगा इसमें मैटर में। उसमें वो कहती थी कि अगर आपने दुनिया भर की पूजा कर ली, ये किया, लेकिन माँ बाप की सेवा नहीं की तो क्या किया। अच्छा है, लोग जाते हैं सुनने के लिए, प्रवचन सुनने जाते हैं, उनका, उनके ऊपर असर भी हो इस बात का तो बड़ी खुशी की बात है। वृद्धाश्रम बंद हो जाने चाहिए फिर दुनिया के। लेकिन माँ बाप की सेवा अगर नहीं की तो फिर पूजा करने से क्या फ़ायदा। इस गाने को भी थोड़ा सा, पता नहीं गाना हम कॉपीराइट के कारण दे पाएंगे कि नहीं, लेकिन उसके शब्द शायद हम देंगे, सुन लीजिएगा। कुल मिला के ऐसा ही था।
कि अगर ये नहीं किया तो क्या फ़ायदा, वो नहीं किया तो क्या फ़ायदा। दुनिया भर में आपने पूजा की, मंदिर गए, पूजा किए, सब किए, लेकिन माँ बाप की सेवा नहीं किए तो क्या फ़ायदा। सोच के देखिएगा। चलिए फिर मिलते हैं। मेरा ये वीडिटोरियल आपको अच्छा लगा होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भी आगे बढ़ाइएगा। आपके दोस्तों में कुछ बुजुर्ग भी हो सकते हैं, कुछ जवान भी हो सकते हैं। जवान भाई बहन रहें तो कम से कम उनको ये पता रहे कि मैं उनके माँ बाप को कैसे भड़का रहा हूँ, इतना उनको दिख जाए कम से कम। इसको फैलाइएगा ज़रूर चारों तरफ। समाज में एक जागरूकता आना ज़रूरी है। हिंदुस्तानी समाज में आल औलाद को लेकर लोग संतान मोह में अंधे रहते हैं। चलिए फिर मिलते हैं। एक छोटी सी नसीहत आपको, अगर आप दोपहिया चलाते हैं या पीछे बैठते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिए। कई एक्सीडेंट रोज ऐसे हो रहे हैं जिसमें लोग मर रहे हैं, हेलमेट लगाए हुए नहीं थे। हेलमेट आपकी ज़िंदगी बचाने के लिए है, पुलिस को ट्रैफिक चालान से कमाई करवाने के लिए नहीं है। कानून ज़िंदगी बचाने के लिए होता है। आप ट्रैफिक पुलिस को धोखा दे के गली से निकल सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं, आगे किसी सड़क पर आपको भैंसा के ऊपर एक आदमी दिखेगा, मुकुट लगाया हुआ, गदा लिया हुआ। समझ रहे हैं ना आप क्या बोल रहा हूं मैं? उसको आप बेवकूफ़ नहीं बना पाएंगे। फिर मिलते हैं।